हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो जो हमारे पास देख सकते हैं televista कंपनी का एक 14 इंच का हमारे पास टीवी आया है। इस टीवी का प्रॉब्लम दिखा देता हूँ, सॉल्यूशन बताऊँगा। तब तक मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, इसके प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। दोस्तों जब मैं टीवी को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद जो हमारा पावर इंडिकेटर जलना चाहिए वो भी नहीं जल रहा है और हमारा टीवी पे कोई भी पिक्चर नहीं है। मतलब दोस्तों हमारा पावर सेक्शन डेड है शायद, या हमारा आउटपुट सेक्शन ख़राब हो सकता है। इसीलिए क्या करेंगे, पहले टीवी को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ही पता चलेगा हमारा एक्चुअली इसका प्रॉब्लम है क्या। ठीक है दोस्तों, इसका टीवी को पहले ओपन कर लेते हैं। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर चुका हूँ। ये रहा हमारा जो 14 इंच का ट्यूब है और ये रहा योक कॉयल, ये रहा बेसबोर्ड और ये रहा हमारा पीसीबी जो हमारा लोकल मेड का पीसीबी है, ये televista कंपनी ने यूज किया है। और इसके बाद इसको दिखाऊंगा हमारा जो प्रॉब्लम है वो कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है। इसके लिए दोस्तों क्या करेंगे, पहले जो हमारा पावर सेक्शन होता है पावर सेक्शन को चेक करेंगे, तो उसके बाद ही पता चलेगा हमारा आदर्श कहाँ से प्रॉब्लम आ रहा है। उसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग पावर सेक्शन को पावर देंगे। दोस्तों मैंने टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद दोस्तों इस पे पावर चेक करेंगे। जो हमारा आउटपुट सेक्शन पे वोल्टेज होना चाहिए, पहला वोल्टेज जो हमारे ईएसटी को सप्लाई दिया जाता है वो वोल्टेज होता है 110 वोल्ट। इस पे देखिए हमारा 112 वोल्ट आ रहा है। उसके बाद दोस्तों इस पे ईएसटी पे चेक करते हैं। देखिए ये वाला जो ईएसटी का पॉइंट है उस पे भी हमारा 112 वोल्ट आ रहा है। उसके बाद देखिए हमारा पावर सेक्शन पे और कहाँ पे वोल्टेज है। ये वाला जो होता है हमारा माइनस पे वोल्टेज आता है, माइनस फोर्टीन प्लस फोर और ये वाला प्लस फोर्टीन, ये दोनों पे भी हमारा वोल्टेज सेम आ रहा है। मतलब ये वाला हमारा प्लस फोर्टीन आ रहा है और इस वाला पॉइंट पे हमारा माइनस फोर्टीन आ रहा है। उसके बाद एक वोल्टेज होता है जो हमारा रेगुलेटर सिस्टम के लिए दिया जाता है, जो हमारा 10 से हमारा 11 वोल्ट तक होता है। जो देखिए हमारा 9.5 दिखा रहा है, मतलब हमारा वोल्टेज है। उसके बाद एक वोल्टेज आता है, इस वाला वोल्टेज जो हमारा, आ, साउंड सिस्टम के लिए सप्लाई दिया जाता है, ये वाला वोल्टेज आ गया है। उसके बाद देखेंगे हम लोग पावर सेक्शन का तो सभी वोल्टेज आ रहा है, लेकिन हमारा टीवी क्यों नहीं चालू है, उसके लिए देखना है ज़रूरी है जो हमारा रेगुलेटर सिस्टम।
ये जो हमारा रेगुलेटर सिस्टम होता है, एक वोल्टेज आता है हमारा, इस पे हमारा 5 वोल्ट आता है। देखिए हमारा 5 वोल्ट अभी तक नहीं है, और हमारा 8 वोल्ट आता है जो हमारा इस पॉइंट पे आता है, जो हमारा 8 वोल्ट सप्लाई दिया जाता है आई के के लिए, वो वाला पॉइंट पे भी हमारा कुछ भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। मतलब दोस्तों हमारा जो रेगुलेटर सिस्टम है, रेगुलेटर सिस्टम हमारा सही तरीके से काम नहीं हो रहा है, और सही तरीके से काम नहीं करने के कारण ही हमारा टीवी चालू नहीं है। जो हमारा पावर सेक्शन से ई एस टी को सप्लाई देना चाहिए, वो पावर सेक्शन ई एस टी को सप्लाई दे रहा है, लेकिन फिर भी हमारा टीवी चालू नहीं है। उसके बाद देखते हैं हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन पे जो हमारा, जो ट्रांजिस्टर आउटपुट ट्रांजिस्टर को सब सिंक देता है, जो हमारा हॉरिजॉन्टल सिंक आता है होते उस पर हमारा वोल्टेज होना चाहिए। देखिए हमारा 14 वोल्ट आ रहा है, इस पर भी हमारा आउटपुट पे भी 14 वोल्ट है। मतलब हमारा जो वोल्टेज आना चाहिए इस पर वो भी सही तरीके से वोल्टेज दे रहा है, लेकिन हमारा जब तक 5 वोल्ट और 8 वोल्ट नहीं बनेगा तब तक हमारा कुछ भी टीवी चालू नहीं होगा। उसके लिए देखेंगे हमारा पावर रेगुलेटर सिस्टम। ये जो हमारा रेगुलेटर सिस्टम का वोल्टेज आता है इस पॉइंट पे देखिए हमारा 5 वोल्ट आ रहा है। जो 5 वोल्ट आता है हमारा जो इफ्रम सप्लाई देने के लिए आता है, जो इस वाला पॉइंट पे होता है, इस वाला पॉइंट पे देखिए हमारा इफ्रम को सप्लाई दिया गया है और हमारा एच सी एल पे भी वोल्टेज है और एच डी ए पी भी वोल्टेज है। मतलब हमारा इफ्रम आई सी को सप्लाई मिल गया है और हमारा स्टैंड बाई से रिलीज करने के लिए जो सप्लाई मिलता है जो हमारा मेन आईसी को, वो वाला पहला नंबर पिन पे वो वाला भी वोल्टेज हमारा पहला नंबर थोड़ी ये वाला हमारा जो लास्ट वाला पिन है, ये वाला पिन हमारा वोल्टेज दे रहा है 3.5। लेकिन हमारा आईसी तो स्टैंड बाई से रिलीज हो जाएगा, लेकिन हमारा जब तक 5 वोल्ट 8 वोल्ट नहीं बनेगा तब तक हमारा हॉरिजॉन्टल जो सिंक होता है, वर्टिकल सिंक होता है, वो वाला सेंस नहीं बनेगा। उसके जो वोल्टेज बनना चाहिए वो वोल्टेज क्यों नहीं बन रहा है वो देखिए। ये जो हमारा सप्लाई पहले जो सप्लाई आता है ये वाला पिन पे, इस पे आता है हमारा जो 9 वोल्ट होता है वो 9 वोल्ट आ जाता है, लेकिन इस पे एक स्विचिंग करके इस वाला पिन पे वोल्टेज आना चाहिए। इस वाला पिन पे कुछ भी वोल्टेज नहीं है। स्विचिंग करने के बाद जो वोल्टेज बनता है वो वाला वोल्टेज नहीं बन रहा है। इसीलिए हमारा जो सिस्टम को 5 वोल्ट 8 वोल्ट बनना चाहिए था वो वाला 5 वोल्ट 8 वोल्ट नहीं बन रहा है। और उसके बाद दो रेगुलेटर लगाया हुआ होता है जो हमारा 5 वोल्ट तैयार करता है और हमारा 8 वोल्ट तैयार करता है, वो सिस्टम को चेक करूँगा। उसके पहले स्विचिंग सिस्टम को चेक कर लेते हैं।
दोस्तों मैं जो बता रहा था, मैं पावर देने के बाद जो हमारा आईसी से जो स्टैंड बाय रिलीज करता है, रिलीज कर देने के बाद हमारा इस वाला पॉइंट पे वोल्टेज आता है, वो वाला प्रॉब्लम हम लोग सॉल्व कर चुका हूँ। उसके बाद दोस्तों देखिए ये जो सॉल्व क्यों कैसे किया, जो हमारा मेन आईसी से स्टैंड बाई का जो पॉइंट है वो पॉइंट पे एक अठारह पंद्रह का हमारा ट्रांजिस्टर लगाया हुआ होता है। वो अठारह पंद्रह हमारा ठीक से काम नहीं कर रहा था और अठारह पंद्रह को चेंज कर देने से बाद भी बाद हमारा देखिए ये जो पॉइंट पे हमारा जो नाइन वोल्ट आ रहा था, ये पॉइंट पे देखिए हमारा नाइन वोल्ट आ रहा था और दूसरा पिन पे कोई भी वोल्टेज नहीं था और तीसरा पिन पे भी वही भी वोल्टेज आ रहा था। और आप देखिए हमारा मिडिल पिन पे जो कुछ भी वोल्टेज नहीं था वो वाला पॉइंट पे वोल्टेज आ चुका है। आने के बाद दोस्तों हमारा जो 5 volt 8 वोल्ट होता है वो भी स्टार्टिंग हो चुका है। देखिए दोस्तों हमारा इस वाला पॉइंट पे हमारा 5 वोल्ट होना चाहिए था, 5 वोल्ट आ चुका है। और हमारा 8 वोल्ट कहाँ पे देखिए इस वाला पॉइंट पे बता रहा था जो आईके के लिए सप्लाई दिया जाता है 8 वोल्ट। हमारा सिस्टम में भी हमारा 5 वोल्ट 8 वोल्ट इस पे है, जो इस वाला पॉइंट पे हमारा 5 वोल्ट आता है और दूसरा पिन पे हमारा 8 वोल्ट आता है, वो वाला भी वोल्टेज है। और हमारा इस पर ये आईके के लिए 8 वोल्ट आ चुका है। उसके बाद दोस्तों ये वाला पावर सेक्शन को 8 वोल्ट 5 वोल्ट को रेडी कर देने के बाद हमारा सिस्टम पे पिक्चर भी आ चुका है। देखिए welcome लिखा आ रहा है, जो हमारा पिक्चर क्लियर नहीं हो रहा है। देखिए दोस्तों हमारा पिक्चर भी आ चुका है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था हमारा टीवी पे पावर सेक्शन रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था। जो प्रॉब्लम था हमारा रेगुलेटर सिस्टम का प्रॉब्लम था, जो हमारा पावर सेक्शन से वोल्टेज आके रेगुलेटिंग करता है, जो हमारा 8 वोल्ट 5 वोल्ट तैयार करता है, वही प्रॉब्लम था। हमारा 5 वोल्ट 8 वोल्ट नहीं बन रहा था, वो 5 वोल्ट 8 वोल्ट बनने के बाद हमारा सिस्टम चालू हो चुका है। वो हमारा जो स्टैंड बाई से रिलीज नहीं हो पा रहा था, वो अठारह पंद्रह का जो ट्रांजिस्टर था वो ट्रांजिस्टर को चेंज कर देने से हमारा सिस्टम पे जो वोल्टेज आना चाहिए वो वोल्टेज आ चुका है। आने के बाद हमारा ई भी चालू है, जो देखिए इस पर हमारा फोर्टीन वोल्ट आ रहा था, उस पर बारह पॉइंट नाइन आ चुका है, आउटपुट पे भी हमारा बारह पॉइंट थ्री आ चुका है और मतलब हमारा ई भी चालू हो चुका है। ई चालू होने के बाद हमारा दो वोल्टेज तैयार होता है, जो हमारा 180 वोल्ट होता है और हमारा हीटर का वोल्टेज होता है। ये वाला हमारा 180 का वोल्टेज और हीटर का वोल्टेज तो इसी पे है, जो 3 से 4 वोल्ट तक हो सकता है। वो वाला वोल्टेज भी हमारा सही हो चुका है। मतलब दोस्तों हमारा पूरी तरह से पिक्चर आ चुका है। मैं टीवी को पीसीबी को कनेक्ट कर देने के बाद आप लोगों को पिक्चर दिखा देता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को जो पीसीबी था वो पीसीबी को कनेक्ट कर चुका हूँ। कनेक्ट कर देने के बाद मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद हमारा पावर जो इंडिकेटर नहीं जल रहा था वो देखिए पावर इंडिकेटर जल रहा है और जलने के बाद हमारा टीवी पे भी पिक्चर आ चुका है।
दोस्तों मैंने टीवी का पीछे से साइड से मैं एवी को कनेक्ट कर चुका हूँ और हमारा टीवी पे भी पिक्चर भी आ चुका है। जो आज का प्रॉब्लम था दोस्तों वो प्रॉब्लम आज का सॉल्व हो चुका है। जो हमारा टीवी पे जो पावर सेक्शन का इंडिकेटर भी नहीं, नहीं जल रहा था और हमारा टीवी पे कोई भी पिक्चर नहीं था, वो वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।